हेलो दोस्तों, आज है अक्टूबर की 31 तारीख और मैं आज आपको दिखाने वाली हूँ अपना हिबिस्कस का प्लांट। देखिए कितना अच्छा मेरा ये ब्लूम करा हुआ है। आप इस पर बर्ड्स देखिए कितनी हेल्थी हैं और फ्लावर देखिए, इनका साइज़ भी कितना अच्छा है फ्लावर का। काफ़ी बड़े साइज़ में खिला हुआ है मेरे हिबिस्कस के फ्लावर। तो ऐसा आज मैं आपके साथ यही शेयर करूँगी कि ऐसा मैं इसमें कौन सा फर्टिलाइज़र डालती हूँ जिसकी वजह से मेरी इतनी अच्छी ग्रोथ इनकी चल रही है अक्टूबर में भी, जबकि सीज़न नहीं होता है हिबिस्कस का विंटर्स में और समर में इसका सीज़न होता है, लेकिन ये वेरीगेटेड है तो फिर ये विंटर्स में भी हमारा अच्छी फ्लावरिंग कर देता है अगर आप इसका अच्छी तरह से ध्यान रखें, फर्टिलाइज़र का ध्यान रखें। देखिए इनका फ्लावर का साइज़ भी देखिए आप कितना अच्छा है, ऐसा नहीं है कि छोटे फ्लावर आ रहे हैं, काफ़ी बड़े हैं, बुशी प्लांट बन गया है। और बर्ड्स भी देखिए आप, मेरी मैंने गिनी भी नहीं है, बहुत सारी बर्ड्स हैं और सबकी सब खिल खिल रही हैं मेरी, कोई भी टूटी नहीं है। और ये देखिए 12 इंच के पॉट में मैंने इस प्लांट को लगाया हुआ है। लेंथ ज़्यादा लंबी इसकी नहीं है, छोटी सी इसकी लेंथ है और उस पर ही बहुत ही अच्छी ये ब्लूम करा हुआ है। आज मैं आपके साथ यही शेयर करूँगी कि मैं कौन सा फर्टिलाइज़र हर मंथ में इसमें डालती हूँ और मैं इसके साथ क्या-क्या करती हूँ, क्या केयर मैं इसकी प्लांट की करती हूँ, सभी बातें आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी। ये देखिए दूसरा हिबिस्कस का प्लांट है, इस पर भी देखिए बर्ड्स बननी तैयार हो गई हैं और इसकी मैंने कटिंग कटिंग की थी। कटिंग के बाद ये सब के सब न्यू बर्ड्स हैं। ये देखिए इस पर भी बहुत अच्छी तरीके से बर्ड्स आई हुई हैं, काफ़ी सारी इस पर भी बर्ड्स हैं। अभी ये इस ये पिंक कलर का है मेरा, वो ऑरेंज कलर का है और एक पीच कलर का है, तीन कलर हैं ये मेरे पास, एक येलो भी है, उस पर अभी बर्ड्स तैयार नहीं हुई हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए ये है मेरा फर्टिलाइज़र जो मैं हर मंथ इसमें डालती हूँ। ये है पोटाश, एक चम्मच मैं पोटाश ले लूँगी। पोटाश एक रेड कलर का भी आता है, ये मेरा ऑरेंज है। ये ली है मैंने हड्डियों की खाद जो आती है, बोन मिल, एक चम्मच हम ये ले लेंगे। और एक चम्मच हम ले लेंगे neemkhali. ये neemkhali है जो प्लांट्स के लिए बहुत ज़रूरी है, ये जो भी कीड़े वगैरह होते हैं सबको किसी को लगने नहीं देता। ये है डीएपी के कुछ मैंने दाने ले लिए हैं, 20-25 ये दाने हैं और इसको मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर दूंगी और ये तैयार हो गया हमारा बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र। इसमें आप वर्मी कंपोस्ट भी ऐड कर सकते हैं। अब मैंने वर्मी कंपोस्ट पहले ही डाल रखी है इसलिए मैं नहीं डालूँगी इसमें। इस तरीके से आप उसकी गुडाई कर दें। हमेशा ध्यान रखें फर्टिलाइज़र या तो सुबह के टाइम डालें या बिल्कुल शाम में डालें, बिल्कुल भी धूप में आपको नहीं डालना है। अब ये कम से कम ढाई चम्मच के करीब मेरा फर्टिलाइज़र बनकर तैयार है। एक चम्मच भरकर, बड़े वाली एक चम्मच भरकर मैं इसमें डाल दूँगी। 12 इंच का मेरा पॉट है ये।
और दूसरे गमले में भी मैं इसी तरीके से गुडाई करके, इस वाले गमले में भी मैं अच्छी तरीके से गुडाई करके ये फर्टिलाइज़र डाल दूँगी। यकीन मानिए बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र है, आप एक बार यूज़ करके देखिए। मेरा यूज़ करा हुआ है, इसीलिए मैं आपके साथ वीडियो शेयर कर रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है, आपको ये बिल्कुल भी अच्छी लग रही है कि हाँ ये हमारे लायक है फर्टिलाइज़र, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और और शेयर भी कीजिएगा। इस तरीके से आपको वाटरिंग ज़रूर करनी है। हमेशा फर्टिलाइज़र डालने के बाद वाटरिंग ज़रूर की जाती है। मैं अभी थोड़ा कम पानी डाल रही हूँ, लेकिन मैं इसमें पूरा भरकर पानी डाल दूँगी बाद में। ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ। वीडियो के बाद मैं इसमें अच्छी तरीके से पानी डाल दूँगी। और देखिए कितने अच्छे मेरे ब्लूम करे हुए हैं फ्लावर। देखिए बहुत ही अच्छा मेरा प्लांट है ये। और ये वीडियो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रही थी। मुझे लगता है कि शायद ये आपके काम की वीडियो होने वाली है, तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिएगा। Okay friends, bye, happy gardening.